ये और ये हमारे गाँव का ये बहुत पहले से हिंदू मुस्लिम एक साथ रहते हैं। और जैसे हमारा पर्व पड़ता है, जैसे मुहर्रम हुआ, ईद हुआ तो हिंदू भाई लोग भी बहुत बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं। और इतना ना घुल मिल के आदमी रहता है कि हर एक दूसरे का लिहाज होता है। पर्व हो चाहे कोई भी ओकेजन हो, शादी ब्याह में भी बढ़ चढ़ के हम लोग हिस्सा लेते हैं, वो लोग भी लेते हैं। तो कहीं ना कहीं हमारे पूर्वजों का बहुत बड़ा एक योगदान कहा जाएगा।
आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएँ। आज मैं एक ऐसे गांव में आया हूं जहां पर हिंदू मुस्लिम एक होकर दीपावली का त्यौहार मनाते हैं। ये रामसापुर गांव है जो हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक है। और मैं ये भी बताना चाहता हूँ कि वो चाहे ईद हो चाहे मुहर्रम हो, यहाँ सभी हिंदू मुस्लिम एक होकर सभी पर्वों को मनाते हैं। जैसे कि मैं दिखाना चाहता हूँ कि बगल में हिंदू का भी घर है और ये तमाम सभी मुस्लिम घर है। और बहुत सारे लोग यहाँ पर जब मुझे जब पता चला कि यहाँ हिंदू मुस्लिम एक होकर दीपावली का त्यौहार मनाते हैं, जैसे कि मैं दिख, दिखा सकता हूँ कि ये रामसापुर गांव है और ये मेरे मित्र का ही घर है। और ये देख सकते हैं कि कैसे यहाँ पर दीप को जलाया गया है और कुछ यहाँ पर युवा साथी मौजूद हैं। और आज हम जानने का प्रयास करते हैं कि आज युवा की सोच कितनी डेवलप है और क्या सोचते हैं इस समय। अ, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि अलग आपके घर में 20 सालों से दीपावली का त्यौहार मनाया जाता है, आप लोग क्या सोच कर ये मनाते हैं?
भैया बीस साल से नहीं उससे पहले से भी बनाया जाता है।
हम्म।
और ये ये खुशी का पर्व है इसमें हिंदू मुस्लिम सब लोग मिल कर के इसको बनाते हैं।
हम्म। हम्म।
जैसे कि आज दीपावली है तो मैं बना रहा हूँ अगर ईद होगा तो मेरे जो जो वो बनाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मतलब ऐसा चल रहा है हम लोग बहुत मिलजुल के रहते हैं।
अच्छा, कितना अच्छा लगता है कि जब हिंदू मुसलमान एक होकर ये सारी त्योहारों को मनाया जाता है, सभी कुरीतियों को, को दूर करके।
तो ये मतलब इसके लिए वर्ड नहीं है मेरे पास <laughs> जिसको मैं बयां बयां कर सकूँ। लेकिन बहुत खुशी होती है जब ये सब सब लोग मिलजुल के रहते हैं।
हम्म।
और ये मतलब एक रामसापुर हम लोग का जो गाँव है रामसापुर ये इस इस मामले में भाईचारे के मामले में अभी तो आगे है।
हम्म। हम्म।
तो और जगह से जहाँ पे जैसे अभी माहौल ख़राब हो इलेक्शन की वजह से माहौल ख़राब हो जाता है वगैरह वगैरह।
हम्म।
अभी तक मेरे गाँव में ऐसा देखने को नहीं मिला है।
हम्म। और जैसे कि आप जानते हैं कि एक ऐसा गांव है जहां हिंदू मुसलमान का प्रतीक है और यहाँ पर कोई भी हिंदू हिंदू मुसलमान का विवाद नहीं होता है या कोई भी त्यौहार होता है काफ़ी सौहार्दपूर्ण मनाया जाता है। इस गांव के एक हमारे साथ गौहर अली जी मौजूद हैं और ये लगातार इनके घर भी दीपावली का त्यौहार मनाया जाता है। रामसापुर गांव एक अलग ही चीज़ों से देखा जाता है। अगर मैं बात करूं, आज काफ़ी अच्छा लग रहा है कि आप लोग दीपावली का त्यौहार मना रहे हैं। क्या सोचकर आप लोग दीपावली का त्यौहार मनाते हैं?
सबसे पहले मैं आपको धन्यवाद दूँगा कि इतने बेहतरीन तरीके से पर्व को लेके और जो आपसी हिंदू मुस्लिम सौहार्द की जो बात आपने किया, ये बहुत अच्छी बात है, ये लोगों तक तो पहुंचना चाहिए। और ये हमारे गांव का ये बहुत पहले से हिंदू मुस्लिम एक साथ रहते हैं और जैसे हमारा पर्व पड़ता है, जैसे मुहर्रम हुआ, ईद हुआ, तो हिंदू भाई लोग भी बहुत बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं। और जहाँ तक कोई अखाड़ा हुआ, महावीर अखाड़ा, उसमें भी हम लोग बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं। और आप जैसा देख भी रहे हैं, आज दिवाली का पर्व बड़ी हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है। और मुझे याद है कि हम बचपन से ही हमने ये देखा है, हमारे घर में भी वो मिट्टी के वो दिए आते थे। हाँ, हमारी दादी उसको ले थी, सब तैयार करके हम लोग को देती थी, हम लोग घर पे सजाते थे। तो ये बहुत पहले से चला आ रहा है और यहाँ इस तरह की कोई बात नहीं है। बहुत ही हर्षोल्लास के साथ सारे पर्व, चाहे वो मुस्लिम का हो चाहे हिंदू का हो, बड़ी बेहतरीन तरीके से लोग मनाते हैं।
अच्छा गौहर जी, कभी कभी ये देखा जाता है, वो चाहे हिंदू का त्यौहार होता है या दुर्गा पूजा होता है या मुहर्रम होता है, कभी कभी हिंदू मुसलमान में काफ़ी ज़्यादा विवाद भी छिड़ता है, लेकिन आपका गांव एक अलग ही तरीके से देखा जा रहा है और हमेशा से यहाँ ना कोई दंगा हुआ ना फसाद हुआ, सभी लोग एक साथ मिलकर मनाते हैं, एक एक अलग ही पहचान सभी को जाती है।
हाँ, यही कारण है। कहने का मतलब जी देखिए, यहाँ शुरू से इस तरह का है यो एक ट्रेंड बन गया है और उसी को हमारे आने वाली जनरेशन भी फॉलो कर रही है, जिसकी वजह से अभी तक ये चीज़ बना हुआ है। और इतना ना घुल मिल के आदमी रहता है कि हर एक दूसरे का लिहाज होता है। पर्व हो चाहे कोई भी ओकेजन हो, शादी ब्याह में भी बढ़ चढ़ के हम लोग हिस्सा लेते हैं, वो लोग भी लेते हैं। तो कहीं ना कहीं हमारे पूर्वजों का बहुत बड़ा एक योगदान कहा जाएगा, जो जो संस्कार मिला है उसका भी एक बहुत बड़ा रोल है जो आज आपको देखने को मिल रहा है। और सब लोग पढ़े लिखे हैं, बुद्धिजीवी वर्ग के लोग हैं, तो जहाँ इस तरह का एजुकेशन है, चाहे इस तरह की सोच है, वहाँ हमें नहीं लगता कि इस तरह का कोई बवाल होगा।
नहीं, अब युवाओं को भी सोचना चाहिए कि अब इस तरह का मानसिकता सभी को रखना चाहिए।
न, बिल्कुल होना चाहिए। देखिए, ये परंपरा तो बहुत पहले से चली आ रही है, लेकिन इधर कुछ बरसों में हम कहें तो बहुत तेज़ी से बदलाव हुआ है, चूँकि सोशल मीडिया बहुत डेवलप कर गया है और ये क्या कहें, घर घर नहीं जेब जेब तक पहुंच गया है, जिसकी जिसका कुछ लाभ है लेकिन उसका बहुत सारा नुकसान भी है। कहते हैं विज्ञान वरदान है तो अभिशाप भी है, तो इसके दोनों पहलू हैं। तो कहीं ना कहीं ये आज की जो राजनीति है वो इस चीज़ को प्रभावित की है, हमारे भाईचारे को, हमारे सामाजिक सौहार्द को बिगाड़ा है, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन फिर भी इससे बचते हुए हमारा गांव बिल्कुल इसमें इससे अछूता है आज तक।
बहुत बहुत धन्यवाद। जैसे कि आप जानते हैं गौहर अली जी मौजूद थे और मैं हमेशा इस गांव में आता हूँ तो एक अलग ही देखने को मिलता है। वो चाहे कोई भी त्यौहार हो, चाहे हिंदू का त्यौहार हो या चाहे मुसलमान का त्यौहार हो, सभी लोग एक साथ मिलकर मनाते हैं। आज नेताओं के करते आज सभी धर्मों को बांट कर देखा जा रहा है, गलत नज़रों से देखा जा रहा है, लेकिन अगर हम अपनी मानसिकता को एक करके रहेंगे तो शायद एक अलग ही पहचान होगी। क्योंकि क्योंकि सबसे ज़रूरी होता है कि मानवता का धर्म। अगर आप मानवता का धर्म अपनाते हैं तो इसमें ना धर्म मायने रखता है ना मज़हब मायने रखता है। अगर आपके साथ कोई भी दुर्घटना होती है, वो चाहे मुस्लिम परिवार हो चाहे हिंदू परिवार हो, एक साथ मिलकर वो आपका साथ देते हैं। तो मेरा मकसद ये था कि आप भी जैसे कि त्योहारों में देखा जाता है कि बहुत सारे ऐसे तनावपूर्ण स्थिति हो जाती है कि कोई हिंदू कटाक्ष करता है, कोई मुसलमान पर कटाक्ष करता है, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। जो भी त्यौहार आती है उसे मिलकर और सौहार्दपूर्ण मनाना चाहिए। मैं फिर एक बार बता देना चाहता हूँ कि ये सीवान ज़िले का रामसापुर पंचायत और रामसापुर गाँव है और यहाँ पर सभी लोग एक साथ मिलकर वो कोई भी पर्व क्यों ना हो, दीपावली में आज देख सकते हैं कि यहाँ पर घरों पर दीप दीप जलाए गए हैं और मुझे काफ़ी अच्छा लगा। तो मैंने सोचा क्यों ना, और तुरंत मैंने संपर्क किया अपने दोस्त से और यहाँ पर संपर्क करके ये बनाने का प्रयास किया और आपको बताने के प्रयास किया कि आप एक एकता में बने रहें। और जैसे कि हम लोग बात बात करते हैं कि हमारा भारत एक है, श्रेष्ठ है और एक साथ लेकर चलते हैं।